इस, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप debit card यानी कि एटीएम कार्ड से आप कोई भी सामान ईएमआई पर आप कैसे ले सकते हैं। सो इस वीडियो में हम आपको debit card यानी कि एटीएम कार्ड से कोई भी सामान ईएमआई पर लेने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Amazon से debit card से ईएमआई पे कोई भी सामान लेने के लिए आपको सबसे पहले Amazon ऐप को करना होगा ओपन। इसके बाद आपको यहाँ पे कोई भी एक सामान को सेलेक्ट करना होगा जो आप लेना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हमें मोबाइल लेना है तो हम यहाँ पे कोई भी इनमें से एक मोबाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ईएमआई ऑप्शन। सिंपल आपको यहाँ पे करना होगा क्लिक। यहाँ पे आपका debit card यानी कि एटीएम कार्ड का एलिजिबिलिटी चेक किया जाएगा कि आप debit card on EMI के लिए आप एलिजिबल हैं या नहीं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं अदर ईएमआई, यहाँ पे आपको पूरा क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। साइड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा debit card emi. आपको सिंपल debit card emi वाला आइकन पर करना होगा क्लिक। यहाँ पे आपको कुछ सेलेक्टेड बैंक का नाम आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ICICI bank, Axis bank, Kotak Mahindra bank, State Bank of India. अगर आपका इनमें से कोई भी बैंक है तो आप बहुत ही आसानी से debit card on EMI के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। इसके लिए नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लिक here, आपको सिंपल क्लिक here पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना होगा। फॉर एग्जांपल अगर आपका बैंक अकाउंट HDFC bank में है तो आपको यहाँ पे एक एसएमएस भेजना होगा। एसएमएस में आपको टाइप करना है माई HDFC। इसके बाद आपको इस नंबर पर सेंड कर देना होगा five six seven six seven one two पर। इसी तरह अगर आपका कोटक महिंद्रा बैंक में है तो आपको यहाँ पे टाइप करना होगा DCEMI space. इसके बाद आपको इस नंबर पर सेंड कर देना होगा। अगर आपका एक्सिस बैंक में है तो आपको यहाँ पे टाइप करना होगा DCEMI space, आपको इस नंबर पर सेंड कर देना होगा। अगर आपका ICICI bank या फेडरल बैंक में अगर आपका अकाउंट है तो यहाँ पे आपको इसी तरह यहाँ पे टाइप करना है। इसके बाद आपको इस नंबर पर सेंड कर देना होगा। जैसे कि हमारा अकाउंट SBI bank यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है तो इसके लिए हमें यहाँ पे एक मैसेज करना होगा। यहाँ पे हम मैसेज ओपन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम एक नंबर टाइप करेंगे five six seven six seven. इसके बाद यहाँ पे हम टाइप करेंगे DCEMI। इसके बाद हम इस नंबर पर सेंड कर देंगे। एसएमएस करने के लिए आपके नंबर पर तीन रुपये से अधिक का मेन बैलेंस होना चाहिए, तभी आप एसएमएस कर पाएंगे। इसके बाद आपको थोड़ी देर वेट करना है। बैंक की तरफ से आपको एक मैसेज आएगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि आप debit card on EMI के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं हम debit card on EMI के लिए एलिजिबल हैं, जिसका लिमिट जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसी तरह आप बहुत ही आसानी से आप चेक कर सकते हैं कि आप debit card on EMI के लिए एलिजिबल हैं या नहीं।
सबसे पहले Amazon ऐप को आप करेंगे ओपन। नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रोफाइल। सिंपल आपको प्रोफाइल वाला आइकन पर करना होगा क्लिक। इसके बाद ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा योर अकाउंट। सिंपल आपको योर अकाउंट पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मैनेज पेमेंट ऑप्शन। सिंपल आपको मैनेज पेमेंट ऑप्शन पर करना होगा क्लिक। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना debit card यानी कि एटीएम कार्ड को ऐड करना होगा। इसके लिए यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक मैनेज पेमेंट ऑप्शन पर। इसके बाद आपने जितना भी debit card यानी कि एटीएम कार्ड आपने ऐड किए होंगे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा add a payment method. Simple आपको ऐड ए पेमेंट मेथड पर करना होगा क्लिक। इसके बाद ऐड ए क्रेडिट और debit card पर सिंपल आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद आपका जो भी debit card यानी कि एटीएम कार्ड का डिटेल्स है आपको यहाँ पे टाइप करना है। जैसे कि आपका debit card पे क्या नाम है आपको यहाँ पे टाइप करना है। नीचे में आपका जो भी debit card पे नंबर है आपको यहाँ पे debit card का नंबर आपको डालना होगा। इसके बाद आपका जो भी एक्सपायरी डेट होगा debit card का यहाँ पे आपको टाइप करना है। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड योर कार्ड। सिंपल आपको ऐड योर कार्ड पर करना होगा क्लिक। आपका एड्रेस आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। यूज दिस एड्रेस पर आपको सिंपल करना होगा क्लिक। इसके बाद आपका बहुत ही आसानी से debit card यानी कि आपका एटीएम कार्ड बहुत ही आसानी से ऐड हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं पेमेंट मेथड एडेड। अब आप कोई भी सामान ईएमआई के जरिए यानी कि debit card on EMI के जरिए आप बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। जैसे कि हमें कोई मोबाइल या कोई और सामान लेना है तो हम बहुत ही आसानी से debit card on EMI के जरिए हम बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमें मोबाइल लेना है तो सिंपल यहाँ पे हम मोबाइल वाला आइकन पर करेंगे क्लिक। आप चाहें तो बहुत ही आसानी से आप कोई भी सामान लेना चाहते हैं तो आप सर्च करके भी आप ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं हम इनमें से कोई एक मोबाइल लेना चाहते हैं तो इनमें से कोई हम एक को सेलेक्ट करते हैं। जैसे कि हमें मोबाइल लेना है तो यहाँ पे हम सिंपल करेंगे क्लिक। इसके बाद मोबाइल का जो भी डिटेल्स होगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बाई नाउ. सिंपल आपको बाई नाउ वाला आइकन पर करना होगा क्लिक। इसके बाद प्रोसीड टू बाई पर आपको सिंपल करना होगा क्लिक। इसके बाद आपका जो भी एड्रेस होगा यहाँ पे आपका एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा। डिलीवरी दिस एड्रेस पर आपको सिंपल करना होगा क्लिक। इसके बाद आपका पेमेंट मेथड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको नीचे आना होगा और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ईएमआई। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं get EMI on HDFC debit card. आपका जो भी बैंक होगा आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। सिंपल आपको ईएमआई वाला आइकन पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेलेक्ट ईएमआई ऑप्शन। सिंपल यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद आप अपना debit card यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जिस debit card से आप कोई भी सामान ईएमआई पे आप लेना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हम दोनों में से कोई एक सेलेक्ट कर लेते हैं।
इसके बाद आपको मंथ सेलेक्ट करना होगा, आप कितने महीने के लिए ईएमआई पे आप सामान लेना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं सेलेक्ट ईएमआई टर्न, सिंपल यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं छः महीने के लिए अगर आप ईएमआई पे सामान लेना चाहते हैं तो हर महीने तीन हज़ार चार सौ नब्बे रुपये आपको हर महीने जमा करना होंगे, जिसका जो इंटरेस्ट है सोलह परसेंट आपको देने होंगे। इसी तरह आप छः महीने, नौ महीने और बारह महीने और अठारह महीने तक आप बहुत ही आसानी से ईएमआई पर आप कोई भी सामान ले सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपका debit card यानी कि एटीएम कार्ड का सीवीवी यहाँ पे आपको टाइप करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू, सिंपल आपको कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो भी जितना भी प्लान आपका होगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे कंफर्म करना होगा आपको हर महीने कितना आपको देना होगा और कितना महीने तक का आपका ईएमआई चलेगा, सारा यहाँ पे डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। इसी तरह यहाँ पे आपको कंफर्म कर लेना है। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा place your order and pay, simple यहाँ पे आपको करना होगा click place your order and pay. इसके बाद आपको थोड़ी देर वेट करना होगा जब तक नया पेज ओपन ना हो जाए। इसके बाद आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना होगा, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं H D F C bank and Amazon, जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा यहाँ पे आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना होगा। नीचे में एक छोटा सा बॉक्स आपको देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू, सिंपल आपको कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी आपको डालना होगा। ओटीपी आप जैसे ही डालते हैं तो आपका बहुत ही आसानी से ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से debit card on ईएमआई के जरिए आप बहुत ही आसानी से आप कोई भी सामान आप ले सकते हैं। I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।